आरतीय राजनीती के राम और लक्षमन कौन लगते हैं यह पूछने माना समाल इन यह जाहिड सी बात है मोधी और अमिट शाखिया लावा राम और लक्षमन की जोड़ी तो एक हमारी बीजेपी के मुखे परशन मोधी जी और योगी जी जो पूरे देश को चला रहे हैं और नई बो लेके चल रहे हैं इन दुत्वा की जो राम लक्षमन की जोड़ी हमको लगती है तिये राजनीती में तो सिर्फ एक हनुमान है और वो हनुमान रहते हैं यूपी में हमारे योगी आधितेनाथ जी जोगी आधितेनाथ जी बोल्ड इतने है बात नहीं करते हैं डिस नमस्कार मैं आई शर्म और आप देख रहे हैं ओ न्यूज हिंदी रामायन और राम लीला तो आपने बहुत देखी होगी पर आज एक ऐसी अध्वुत राम लीला की बीच हम आपको लेकर आये हैं जो स्कूल के बच्चों के द्वारत की जाती है जी हां डे वान से लेकर ड अभिने करने वाले हैं राम और सीता की जोड़ी के साथ आज हम खड़े हुए है क्या नाम है आपका केशफ केशफ राम बने हूँ हंजी बहुत खुशी की बात है मेरे लिए बहुत ज्यादा कहां से इंस्पिरेशन आई कि किया जाए राम लीला की जाए एक्टिंग की जा कहां से इंट्रेश्ट आया एक्टिंग में भाई को देखकर ही आया और शेंस्पिरेशन नहीं क्योंकि मेरे घर में मेरी मम में हम लोग बहुत धारमिक है अच्छा अगर बात की जाए क्योंकि आप तो सबसे अच्छी जोड़ी दो लोगों की जोड़ी किसकी हो सकती है राम लक्षमेंट बस घरवाले भी आपको एप्रिशियेट करते हैं कुछ ऐसे बोलता है पढ़ाई पे ध्यान देले क्या रामिला करने में लगा हुआ है पढ़ाई तो साथ साथ ज़रूरी है पर इसके लिए कभी मना नहीं किया अच्छा लग रहा है बहुत घरवाले बहुत सपोर्टेव हैं और हमेशा एंकरेज करते हैं कि जाओ जहां पर मन करें जहां पर अच्छा लगे आपको आगे और करने को मिले उस सब में जाओ अच्छा लगता है इतनी चोटी एज में इतनी बड़ी चीज करना लोगे सामने स्टेज परफॉर्मेंस करना एक तो आपका स्टेज का फियर चला जाता है और इतना अच्छा आपको एक्सपीरेंस मिलता है जो आपके लाइफ लॉंग बहुत काम आता है अगर बात की जाए रामिला की तो संस्कृत के डायलोग्स याद करने होते हैं बिल्कुल भारती वेश्बूशा पहननी होती है कठिनाई आती है इन चीज यूथ को लगता है बोरिंग चीज़े हैं कूल वनो पार्टी करो और ड्रग कल्चर बहुत जादा यूथ में आजकल बढ़ गया है आप लोग रामिला करते हैं बड़ा पवित्र किरदार होता है राम और सीतागा सब भी रामार की जिते किरदार है सब बड़े पवित्र हो क्योंकि हमें बहुत अच्छे-च्छे एंसेस्टर्स वगरा सब मिले तो आज कौन सा वह आपका पार्ट है रामिला का कौन सा आज पार्ट करने वाले आप बालीवद क्या क्थिनाई आई यहां पर रामिला में सब इन सारी चीज़ों में सबसे मुश्किल चीज क्या लगी हैं कोई ना कोई मुश्किल या कटिनाई कोई ऐसी आई हो की स्टेज पर परफॉर्म करने से पहले इस किरदार को निभाने में थोड़ी बहुत आई थी क्योंकि राम जी जब गुसा करते थे तो उनका गुसा समझना बहुत मुश्किल है क्योंकि वह कभी माथे पे तेवर गुसा करने में दिक्कत होती थी बाकी मैं अपने घर पे पूछता था क्योंकि मेरा आपको अभी पताया था मेरे भाई राम बनते थे तो उनको काफी एंचीज हो का बात बताईए अब आप सीता का रोल निभा रही है बहुत ही कठेन रोल होता है बहुत ही रोना उसमें ए रखना है कितनी कामनेस दिखानी उस सबको बैलन्स करना बहुत मुश्किल हो जाता है जो है बहुत बहुत धन्यवाद आप दुनों का मैसा जुड़ने के लिए इसी राम लीला के रावन और हनुमान आज हमारे साथ मौजूद है क्या नाम है अनिकेट चर्मा अनिकेट पूरी राम लीला में बुरा लगा कि राम लीला का रोल मिलना चाइए था किरदार निबाना तो स्कूल ने जो रोल दिया उसको अच्छी तरह निबाएंगे और राम लीला में आवार्ड लेकर जाएंगे इस वाली में खुश है आप अपने रोल से हैं जी बिल्कुल एक जो राम लीला हम देखा करते थे रामानन सागर की रावड का एक एक एक्स्प्रेशन जो उससमें हुआ करता था वो बिल्कुल अमर हो रखा है लोग वही पर एक्सपीरियंस था तो फर्स्ट एम एक्सपीरियंस अब जैसे हमारे पास आउट भाईया और दी दिया उनको उनके साथ हमने थोड़ी प्रैक्टिस करी उनका आशिरवात लिया और अब आज स्टेज पर परफॉर्म करेंगे और देखते हैं कैसा है क्योंकि हम इस वक् मिला हुआ कैसा लग रहा है बहुत अच्छा लग रहा है इतनी चोटी उमर में मेरा एक्चुली राम लीला में एक्ट भी एकदम से हुआ था डिसाइड क्योंकि रावन की कोई कारण वंस पुराना रावन आ नहीं पाया इसलिए मेरा हुआ पर बहुत बड़े स्टेज पर करेंगे और अच्छा लगा मेरे को यह सुनके अर्विन त्रिवेदी ने जो रावन का रोल किया था बिल्कुल जान डाल दी आज स्टेज पर वैसे आप आग लगाने कि जब रावन आता है ना तो पूरा स्टेज जो थरा आ जाता है उसके बाद बिल्कुल वैसे ही उनकी उनके उसको देखकर हम आज स्टेज पर परफॉर्म करेंगे और और ओडियंस को खुश कर देंगे कौन सी क्लास में एक पूरे देश को चला रहे हैं और एक नई वो लेके चल रहे हैं इंदुत्व की जो राम लक्षमन की जोड़ी तो एक हमारी बीजेपी के मुखे परश होगी आपको राम लक्षमन की जोड़ी जैसे बिल्कुल रावन कौन लगते हैं भारती राज़ीती के एक ही रावन है केंद्र में तो उनकी सरकार है नहीं स्टेट में सरकार है आपको सबको पता है अर्विंद के जरिवाल जी जिनन पूरी दिली को रावन की लंका बना र बहुत ने बोला पर बात बुरी लगती नहीं है क्योंकि स्कूल की तरफ से रोल मिला है तो उसको अच्छी तरह निभाएंगे बाकी नेगेटिव और पॉजिटिव रोल को देखते नहीं जो रोल मिला उसको अच्छी तरह निबाए उपने स्कूल को रिप्रेजेंट कर र क्या bawाब देने कभाएं चो कि हर में से हमारी पझान निकल जा रहे कंणाना या निकल जा रहे हैं जो निकल जाते हैं तो उन लोगों को उनका जबाब पूर्फ श्रकार दे रही है हम यहाँ पे रामिला कर के जो लोग देखना चाहते उनको दिखा रहे हैं वाकिर मौरे शौक से कहते हैं कि रामिला कर रहे हैं बच्चे क्यों के पड़ा लिखा किया मिले है एक्टिंग करके आपको pracy ऐसे किया जवाब देंगा उन लोगों को जिसको कुछ नहीं करना होता वो वहांद बोलता रहेगा जिसको करना है और जो यह सोच के चल रहे थे कि क्या एक्टिंग में रख्वाज में रखा है वह भी स्टेज के नीचे ही है यहाँ बहुत सुंदर जवाब दिया आपने सेवक हनुमान कैसा लग रहा रोल मिलने के वाद पूछे वाद खुशी इतनी जादा है कि बता नहीं सकता आपको अपने लबजों से और जो राम बनाए केश्व वो मेरा बहुत अच्छा मित्र है हमारी बॉंड ने कि इतनी अच्छी है इसलिए आज तो स्टेड पर आग ही पूरी आग लग जाएगी आज तो स्टेज पर एक तरीके से हनुमान जोते सेवक के साथ साथ परम मित्र भी थे बगवान राम का आज तो राम बने और जो हनुमान बने दोनों वैसे ही मित्र है जी हाँ सभी का आपने आज कौन सा सीन करने वाले आप शेज पर जी आज हम कभी नहीं चाहिए होगी यह मेरे मां कर जाओ मेरे वर्ट से जैसी मज़ा आज सब कुछ इतने वी लोग बैटे हैं सारे के सारे आज तालीव जाएंगे यह कॉन्विडेंस यूथ में होना चाहिए आज जैसा स्कूल आज जो स्कूल परफॉर्म कर रहा है वो किसी स्कूल परफॉर्म नहीं क्या होगा ऐसा क्या खास करने वाला हमारी ओडियंस को भी बता दीजिए जी मैं आपको बस एक सीन बताऊंगा वाटिका विद्वांच का सीन है जिसमें अश्रक वाटिका उजाडेंगे वह सीन यर्दी आपने देख दिया आप हमारी राम जाके फैन हो फैन हो जाएंगे पूरे के पूरे वह एक सीन अगर आपने देख जातो इतनी अच्छी एक्जीक्यूशन सब कुछ सीन में इतना अच्छा है अगर लोगों ने ताजय नहीं वजाई मेरा नाम बदल देना यहीं खड़ा हूँ आप सबके सामने सही में अनिकेट कौन सी क्ल तो सिर्फ एक हनुमान है और वह रहते हैं यूपी में हमारे योगी आधित्यनाद जी क्या सब्सक्राइब लगते हैं इतना क्या कारण है उन्हें पसंद करने योगी बॉल्ड इतने हैं बात नहीं करते हैं डिसीजन भी रहा हूं मेरी मम्मी यूपी से हैं हम हर साथ कि यहां कि अपना पड़ाई लिखाई पर ध्यान लगाव क्या रखाया एक्टिंग में रहा है आप इतिहास नहीं है इसे करने में क्या शर्माना मेरे पिता जी भी वहनुमान जी के बहुत बड़े वक्त है इसलिए हमारे खर से तो कभी ऐसा सुनने में निए कि यह क्यों कर करते हैं उनकी मान सिकता इतनी तुछ है कि मैं मतलब बता ही नहीं सकता उन लोगों के तो शब्दी नहीं बचे मेरे में में बूल कि यह हमारा इतिहास है बहुत लोग इसे इतिहास नमन कहते हैं लोग तो कालपनिक चीज़ों की पूजा कर रहे हैं कुछ-कुछ धरम तो यह दर्ती चपती हैं कुछ द दरम यह भी चाहते हैं की सुर्ज दर्ती के आसपास घूमता है हमारा सनातन धर में सबकुछ एकड़म हो चुका है यह राम धीला हमारा इतिहास ही है राम से भी मिल चुका है हमको रावन के फुट प्रिंस तक मिल चुके है। और लोग जो कहते ह काम है उनका काम जिसने के नहीं करने काम करें तो करा रही है लोग अकसर बोलते हैं कि क्या जब को कराने की पड़ाही की पर आगे निवर सकता बहुत ज़रूरी है कि फीजिकल एक्टिविटीवी करें अपनी पड़ाई के साथ साथ और सबसे जरूरी है हमारा डांस जो हर बार होता है राम दिला में पिछले पांस सालों से हम पाटिसिपेट कर रहे हैं और हमने मैंने बेस्ट कोरिगराफर का भी ओड जल्दी से बहुत अच्छा बॉंड बन जाते हैं एक सुडेंट और टीचर बच्चे और मा जैसा रिष्टा कई ना कई जब इतने सालों से आप साथ जुड़े होते हो अपने आप साफित हो जाते बच्चे और मा जैसा बिल्कुल बिल्कुल मैं मौडर्ण कॉर्वेंट स् पर फिट भी हमारा इतना अच्छा रहता हमेशे पोग्राम और मैं चाहूंगे आप आज का भी पोग्राम हमारा देखें हमारा मेन इवेंट होगा क्रश्न वंदना आप जरूर देखें आपको ऐसा लगएगा पूरा गोकुल यहीं आ गया है कौन कौन से आज मतलब सीन है जिसमें आप डांस कराने वाले हैं आज मैं कराओंगे गणेश वंदना क्रश्न वंदना प्लस सुग्रिव का जो राजी अभिशेक हुआ था उसके उपर एक डांस है रामा एंट से रिलेटेड है वो बाकि शुरू में मेरे दो डांस है क्रश जुड़ने के लिए